नमस्कार साथियों, आज हम लोग देखते हैं इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट को। आईएसएफआर 2019 में ही हुआ था। तो आज हम लोग बिहार बिहार को देखते हैं। नेशनल लेवल के बहुत सारे चीज़ों को लोग देख चुके हैं। तो चलिए आईएसएफआर में कुछ बेसिक चीज़ें देख लेते हैं। आईएसएफआर 2019 का डेटा प्रत्येक दो साल में होता है। तो सबसे पहले देखते हैं कि एरिया बिहार की कितनी है। तो चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ किलोमीटर है। तो चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर है। के एम स्क्वायर लिख दूंगा तब समझ जाइएगा कि स्क्वायर किलोमीटर की बात हो रही है। तो इतना बड़ा एरिया है बिहार का। सब लोग इसको लगभग लगभग घोट के ही रखे हुए हैं। 2.86 परसेंट है भारत के एरिए का। कितना है? 2.86 परसेंट है भारत के एरिए का। अब बिहार का लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड देख लीजिए। तो 24 डिग्री 16 मिनट नॉर्थ से लेके 27 डिग्री 45 मिनट नॉर्थ जो है ये लैटिट्यूड है बिहार का, यानी अक्षांश बोले तो। और लॉन्गिट्यूड बोले तो तिरासी डिग्री 16 मिनट ईस्ट से लेके अट्ठासी डिग्री 30 मिनट ईस्ट तक है लॉन्गिट्यूड, देशांतर बोले तो। ठीक है, ये भी आपको एकदम से याद रखना है। लॉन्गिट्यूड कितना है, लैटिट्यूड कितना है, एक आध नंबर का कभी भी बेनिफिट ये दिला देता है। तो इसमें देखिए जो खास एक है कि यहाँ पर कोई भी जो है ना हिल और आदिवासी डिस्ट्रिक्ट नहीं है। कोई भी ऐसा डिस्ट्रिक्ट नहीं है जो हिली डिस्ट्रिक्ट हो, यानी पहाड़ी ज़िला हो और आदिवासी ज़िला हो, ऐसा कोई भी डिस्ट्रिक्ट नहीं है। नो हिल और tribal district in Bihar. Bihar में कोई भी ट्राइबल यानी आदिवासी ज़िला नहीं है। अब थोड़ा सा बिहार को देख लेते हैं। मैंने इसको अपने तरीके से इसका नक्शा खींचा है, ठीक है ना। आप लोग भी इसी तरह से रफली अपना नक्शा खींचने की प्रैक्टिस करते रहिए। तो देखिए ये है बिहार का नक्शा। आप देखिए बिहार को ना गंगा नदी दो बराबर बराबर भागों में बांटती है। ये हमारी गंगा हो गई जो बिहार को दो बराबर भागों में बांटती है, ठीक है। और अब अब देखिए ये हो गया नॉर्थ बिहार, नॉर्थ बिहार हो गया, और ये हो गया साउथ बिहार, ठीक है। हाँ, इसी तरह तो ये हो गया नॉर्थ बिहार, ये हो गया साउथ बिहार। अब अब देखिए इसमें कैसे, मतलब किस तरह से जो है वो वर्क हो रहा है, इस चीज़ को देखिए। तो नॉर्मली क्या ये यही तो होता है इसका, ये नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, है ना, इस तरह से ये बनता है। नॉर्थ बिहार है, ये साउथ बिहार है, ठीक है। अब देखिए इसके बिहार के ईस्ट में क्या है। बिहार का जो ईस्टर्न साइड है इस तरफ है, ये इस तरफ तो वेस्ट बंगाल है, पश्चिम बंगाल पड़ता है इस तरफ, वेस्ट बंगाल। अब डिस्ट्रिक्ट के बारे में नहीं बताऊंगा, इधर किशनगंज हो गया, इधर जो है हमारा पश्चिमी चंपारण हो गया। तो हमारे जो है बिहार के पश्चिम ईस्ट, ईस्ट में क्या पड़ता है, वे ईस्ट में पड़ता है वेस्ट बंगाल। नॉर्थ में ये जो क्षेत्र है, ये क्षेत्र जो पूरा लगता है वो लगता है एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा बना लेता है नेपाल के साथ, ठीक है ना। और नीचे में जो है यहाँ पर आपके झारखंड हो गया, झारखंड से ही झारखंड ही कटा है बिहार से, और इधर जो है उत्तर प्रदेश लगता है, ठीक है ना, यूपी इधर से लग गया। अब देखिए जो गंगा जो है वो गंगा उत्तर प्रदेश से आती है बिहार के भीतर में, ठीक है, और 425 किलोमीटर इसकी ये लंबाई है, 425 किलोमीटर ये लंबाई है इसकी। और ये बिहार को दो भागों में, लगभग लगभग दो बराबर भागों में कट कर देती है, काट देती है। तो गंगा जो है ना वो एक बहुत बड़ी ड्रेनेज सिस्टम है, एक नदी तंत्र है। इसमें देखिए इसमें देखिए उत्तर से जो आके नदी मिलती है, सबसे पहले घाघरा आके मिल जाती है उत्तर से, ठीक है, उत्तर से आके घाघरा मिलती है, इसी में गंडक आके मिल जाती है, फिर बूढ़ी गंडक मिलती है, बूढ़ी गंडक में ना बागमती आके मिल जाती है। ऐसा कहते हैं कि उत्तर बिहार को बागमती जो है ना लगभग मतलब बीच से काट देती है, तो बागमती जो है वो आके गंगा में मिल जाती है। फिर देखिए एक करचा नदी है जो कोसी में आके मिल जाती है, और घुघरी होते घुघरी बन के ये जो है फिर मिलती है गंगा में। तो ये कुछ प्रमुख नदी है, और भी बहुत छोटी मोटी नदी है, लेकिन वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो सब महत्वपूर्ण नहीं है और वो नहीं पूछे जाएंगे। इसी तरह इधर, इधर से देखिए सोन नदी जो है वो मिल जाती है जाके गंगा में, पुनपुन नदी भी जाती है, मिलती है गंगा में, फल्गु जाती है, इसके बाद बधुआ नदी है, ये भी जाके गंगा में मिलती है। तो मैंने सिर्फ इम्पोर्टेंट नदी को ऐसे ही बताया है, क्योंकि जो फॉरेस्ट जो है हमारा, वो फॉरेस्ट हमारा एक स्पेशल प्रकार का फॉरेस्ट है। वो इसलिए है क्योंकि हमारे यहाँ पानी की कमी नहीं है, यानी ख़ास तरह की नदियों का तंत्र पूरा है, जिसके कारण हमारे जितने भी फॉरेस्ट हैं वो सभी फॉरेस्ट जो हैं उनको पानी मिलने में ज़्यादा परेशानी नहीं है। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। आगे देखते हैं कि हमारे यहाँ वार्षिक जो है ना वर्षापात कितना है, यानी एनुअल रेनफॉल कितना है। हमारे यहाँ सालाना जो वर्षा होती है एक हज़ार एम एम से लेके दो हज़ार एम एम के बीच में हो जाती है वर्षा। मतलब वर्षा हमारे यहाँ पानी की जो है ना वो कमी नहीं है, मानसून की मेहरबानी है बिहार के ऊपर। तो सालाना वर्षा एक हज़ार मिलीमीटर से लेके दो हज़ार मिलीमीटर के बीच में है, ये काफ़ी अच्छा वर्षा है। और सालाना जो तम तापमान जो है, सालाना जो टेम्परेचर है यानी एवरेज एनुअल टेम्परेचर है वो है 20 डिग्री सेल्सियस से लेके 28 डिग्री सेल्सियस तक। भाई मैं ये सब क्यों बता रहा हूँ, मुझे तो सिर्फ जंगल बताना है। मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि इन सब जो कंडीशन से जंगल किस तरह का होगा ये डिफाइन होता है। इसके अलावा देखिए कि ग्रामीण जनसंख्या है वो है 88.71 परसेंट और जो शहरी जनसंख्या है यानी अर्बन पॉपुलेशन है वो है 11.29 परसेंट। रूरल पॉपुलेशन है 88.71 परसेंट और अर्बन पॉपुलेशन है 11.29 परसेंट। ठीक है, इसको देख लिया, रूरल यानी ग्रामीण, अर्बन यानी शहरी। अब देखते हैं यहाँ पे ट्राइबल पॉपुलेशन भी है कुछ, बिल्कुल ट्राइबल पॉपुलेशन भी है कुछ, ठीक है ना, आदिवासी कुछ है तो कितना है तो 1.28 परसेंट।
1.28 परसेंट ही आदिवासी यहाँ रहते हैं। आदिवासी की चर्चा क्यों करते हैं? कि क्योंकि ये माना जाता है कि नॉर्मली आदिवासी जो है ना वो जंगलों के आसपास रहते हैं या जंगलों में रहते हैं। इस हिसाब से हमने आदिवासी की चर्चा की। अब बात करते हैं पॉपुलेशन की। पॉपुलेशन बिहार की कितनी है? तो एक सौ चार दशमलव एक मिलियन, one zero four point one million, यानी दस दशमलव चार एक करोड़। कितनी है पॉपुलेशन? दस दशमलव चार एक करोड़ पॉपुलेशन है। और पॉपुलेशन डेंसिटी की बात करें तो पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी है? ग्यारह सौ छः पर स्क्वायर किलोमीटर, यानी एक किलोमीटर में ग्यारह सौ छः लोग रहते हैं। तो ये देखिए, सभी स्टेट्स में बिहार का स्थान जो है पॉपुलेशन डेंसिटी में वो एक नंबर का आता है, यानी बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी है बिहार की एक राज्य के रूप में। केंद्र शासित प्रदेश में तो आप जानते हैं दिल्ली का सबसे ज़्यादा है, वो तो ग्यारह हज़ार में है, लेकिन वो शहरी क्षेत्र है, पूरा दिल्ली शहरी क्षेत्र है। लेकिन हमारा हमारा जो ग्रामीण और शहरी सब क्षेत्र मिला के ग्यारह सौ छः पर स्क्वायर किलोमीटर है, जो काफ़ी ज़्यादा है। अब देख लेते हैं लाइव स्टॉक पॉपुलेशन कितना है, तो हमारे पास 3.65 करोड़ हमारा लाइव स्टॉक पॉपुलेशन है। पहले 32.9 मिलियन था नाइनटीन सेंसस जो हुआ था, उन्नीसवीं सेंसस जो हुआ था कब हुआ था? 2017 में हुआ था। और ये वाला सेंसस हुआ है, ये हुआ है 2019 में। 2021 का सेंसस अभी नहीं आया है और अभी कोरोना और बाकी जो चीज़ों में सरकार उलझी हुई है, इसलिए अभी तत्काल उम्मीद भी नहीं है, इसलिए हम लोग 2019 का कर लेते हैं। अगर कुछ अपडेट आएगा तो मैं फटाफट वो अपडेट कर दूंगा आपको। अब बिहार क्या है, तो बिहार में इतनी नदियां हैं, यहाँ की जलवायु इतनी अच्छी है कि कहीं भी अगर छोड़ दिया जाए किसी भूमि को तो अपने आप ही एक घना और बहुत सघन वन जो है उग जाएंगे। लेकिन चूँकि यहाँ की आबादी ज़्यादा है इसलिए यहाँ पे जो है ना फॉरेस्ट जो है वो कम है। तो बिहार क्या है, फॉरेस्ट फॉरेस्ट डिफिशियंट स्टेट है, यानी कि यहाँ पर वनों की कमी वाला राज्य है बिहार। अब यहाँ पे किस तरह के वन पाए जाते हैं, तो साल फॉरेस्ट हैं, ठीक है ना, साल फॉरेस्ट पाए जाते हैं ना, साल जंगल पाए जाते हैं। तो कहाँ कहाँ मिलते हैं? West Champaran in Terai region, West Champaran और जो तराई क्षेत्र है, जो नेपाल के से सटा हुआ जो डिस्ट्रिक्ट का क्षेत्र है ना, वो सब तराई है, है ना। तो West Champaran in Terai region in north, उत्तर में कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद, गया, जमुई, मुंगेर, बांका डिस्ट्रिक्ट है ना, इन सब में साल फॉरेस्ट जो है वो मिलते हैं, साल फॉरेस्ट मिलते हैं इन सब क्षेत्रों में। अब देखिए ये चंपारण में अच्छी वर्षा होती है, तो वेस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट में मॉइस्ट डिसीडियस साल फॉरेस्ट मिलते हैं, ठीक है ना, आर्द्र डिसीडियस साल फॉरेस्ट मिलते हैं कहाँ? वेस्ट चंपारण में। चलिए आगे देखते हैं। साउथ बिहार में, साउथ बिहार जो दक्षिण बिहार है वहाँ बारिश का लेवल थोड़ा कम है, तो वहाँ पे ड्राई डिसीडियस साल फॉरेस्ट पाए जाते हैं। दक्षिण बिहार में थोड़ी बारिश कम होती है उत्तर बिहार से।
देखिए यहाँ पर एक और है कि चैंपियन एंड सेठ के हिसाब से बिहार के तेरह डिफरेंट फॉरेस्ट टाइप्स हैं। बस इतना ही ध्यान रखना है कि चैंपियन एंड सेठ के हिसाब से बिहार के तेरह डिफरेंट फॉरेस्ट पाए जाते हैं। अब तेरह डिफरेंट फॉरेस्ट क्या है उसमें नहीं घुसना है, मैं बता भी दूंगा तो उसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट आपको नहीं मिलने वाला और बस कन्फ्यूजन रहेगा। चैंपियन एंड सेठ है, है ना, उसके अनुसार से बिहार के तेरह डिफरेंट फॉरेस्ट टाइप्स हैं। अब देखिए ज़्यादातर natural forest protected forest notify किए गए हैं। ज़्यादातर जो नेचुरल फॉरेस्ट हैं वो प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट नोटिफाई किए गए हैं। बिहार में एक नेशनल पार्क है, बस एक नेशनल पार्क है। कौन है? Valmiki national park, tiger reserve है ये, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व है, वो काफ़ी फेमस है। वाल्मीकि नेशनल पार्क बिहार में एक नेशनल पार्क है, वाल्मीकि नेशनल पार्क। अब बात करते हैं हम लोग ट्वेल्व वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बारह जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। रामसर साइट यहाँ पे पहले नहीं थी, अब बन गई है। जब ये रिपोर्ट आई थी उस समय नहीं थी रामसर साइट कोई, लेकिन अब रामसर साइट हो गई है। तो कौन सी रामसर साइट है मुझे अभी जो है कमेंट में लिख के मुझे बताइए। वैसे वीडियो के लास्ट तक मैं बता दूंगा कि रामसर साइट कौन सी है। तो बिहार में रामसर साइट पहले नहीं थी, अब एक है। देश में कितनी रामसर साइट है? करीब बयालीस के करीब रा-, रामसर साइट है और अभी तो बढ़ी भी नहीं है, कोई सम्मेलन भी नहीं हुआ है। बायोस्फीयर रिजर्व की बात करें तो कोई बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है बिहार में, कोई बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है। कम्युनिटी और कंजर्वेशन रिजर्व भी नहीं है, ठीक है ना, कम्युनिटी और कंजर्वेशन रिजर्व भी नहीं है बिहार में। तो चलिए ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं, ये हमने देखी, जो और जगह है वो बिहार में नहीं है। अब देखते हैं ट्वेल्व वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को, बिहार के जो बारह जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसको देख लेते हैं। तो बड़ेला झील सलीम अली वैशाली में है, ये सबसे छोटा है। मैंने नंबरिंग ऐसे ही कर रखी है, इस नंबरिंग का कोई ज़्यादा मतलब नहीं है, बस गिन के बारह होने चाहिए, इसलिए मैंने इस नंबरिंग को किया है। तो जो बारह जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसमें देखते हैं बड़ेला झील सलीम अली, ये वैशाली में है, ये स्मॉलेस्ट है, सबसे छोटा ये है। भीम बांध ये मुंगेर में है। भीम बांध ये कई बार इस तरह से सामान्य क्वेश्चन भी आते हैं कि बड़ेला झील सलीम अली जो बर्ड सेंचुरी है वो कहाँ पर है, या Barela Ali Sami Salim Ali wild life sanctuary ये कहाँ पर है, तो ये क्या है, वैशाली में है। तो ये क्या है, स्मॉलेस्ट है। इसको भी हम लोग देख लेते हैं, भूलिएगा नहीं कभी भी, क्योंकि प्रश्न का आप नहीं पता कर सकते किस तरह का आएगा, तो पूरी इन्फॉर्मेशन है वो दिमाग में भर के रखिए। भीम बांध है, ये मुंगेर में है। भीम बांध वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ है, तो ये मुंगेर में है। Gautam Buddha wild life sanctuary है गया में। Gautam Buddha wild life sanctuary है गया में। ये फर्स्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी था। ये क्या था, पहला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी था। कैमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है रोहतास में।
कांवर झील बर्ड सेंचुरी है बेगूसराय में। कांवर झील बर्ड सेंचुरी है बेगूसराय में। अब देखिए इसको मत भूलिए कांवर झील को। कांवर झील अभी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अभी मैंने कुछ बताया था, वीडियो के अंत में मैं उसको क्लेरिफाई करूंगा। कांवर झील बर्ड सेंचुरी है बेगूसराय में। कुशेश्वर स्थान बर्ड सेंचुरी है दरभंगा में। चलिए आगे देखते हैं। कुशेश्वर स्थान में है, दरभंगा में है कुशेश्वर स्थान बर्ड सेंचुरी। फिर है नकटी डैम बर्ड सेंचुरी, ये है जमुई में। अभी क्या है, नागी नकटी बहुत चर्चा में है क्योंकि वहाँ पे कलरव नाम का एक पक्षी उत्सव वगैरह जो है वो किया जा रहा है, तो ये करंट में काफ़ी चर्चाओं में है। तो नकटी डैम बर्ड सेंचुरी कहाँ है, तो यह है जमुई में। विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन सेंचुरी है भागलपुर में। देखिए विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन सेंचुरी कहाँ है, तो भागलपुर में है। और वाल्मीकि वन्य प्राणी सेंचुरी ये है वेस्ट चंपारण में, ये सबसे बड़ा है। देखिए नाम प्रॉपर एकदम जानना जरूरी है, जैसे वाल्मीकि वन्य प्राणी सेंचुरी नाम है उसका, ठीक है ना। तो वाल्मीकि वन्य प्राणी सेंचुरी कहाँ है, जो ये है वेस्ट चंपारण में। ये क्या है, बिगेस्ट है, सबसे बड़ा है। अब बात करते हैं हम लोग राजगीर। तो राजगीर का जो है पंत वन्य प्राणी सेंचुरी, ये है नालंदा में। इसको राजगीर भी बोलते हैं, राजगीर वन्य प्राणी सेंचुरी भी, और इसका नाम पंत वन्य प्राणी सेंचुरी भी है। तो दोनों ही नाम जानना जरूरी है। ये कहाँ पर है, ये है नालंदा में। पंत वन्य प्राणी सेंचुरी को राजगीर प्राणी सेंचुरी भी कहते हैं, जो है नालंदा में। अब बात करते हैं उदयपुर वन्य प्राणी सेंचुरी की, ये है वेस्ट चंपारण में। वेस्ट चंपारण में एक और था और ये दूसरा है। उदयपुर वन्य प्राणी सेंचुरी कहाँ है, ये है वेस्ट चंपारण में। अब है नागी डैम बर्ड सेंचुरी कहाँ है, ये है जमुई में। नागी और नकटी दोनों ही कहाँ है, तो ये जमुई में है। अभी कलरव को लेके वो काफ़ी चर्चा है, ये वहीं होने वाला है। अब बात करते हैं वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की, यानी विश्व धरोहर स्थल की, ठीक है। वर्ल्ड हेरिटेज साइट यानी विश्व धरोहर स्थल की। तो महाबोधि मंदिर जो है उस जो बोध गया में है, उसको विश्व धरोहर स्थल में स्थान मिला है। और archaeological site of Nalanda, Mahavir at Nalanda, ठीक है, इसको भी जो है दो विश्व धरोहर सूची में स्थान है, एक है महाबोधि मंदिर और एक है नालंदा महाविहार, ठीक है, दो हैं विश्व धरोहर स्थल। कई बार साल वाल भी पूछ लेते हैं कि कौन से साल में कैसे मिला, तो वो भी मैं बेसिकली अगले क्लास में बता दूंगा। तो अभी यहाँ पे बता बता के बहुत कॉम्प्लेक्स नहीं करूँगा, जब वहाँ चल चलूँगा तो वहाँ बताऊँगा। अब देखते हैं प्रोटेक्टेड एरिया ऑफ बिहार, है ना। एक तो नेशनल पार्क हो गया और बारह वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया, एक नेशनल पार्क हो गया, एनपी यानी नेशनल पार्क हो गया, और ट्वेल्व जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया। और टोटल एरिया जो है वो कितना है, Three point four four percent area of Bihar हो गया। प्रोटेक्टेड एरिया जो है, जो सरकार द्वारा प्रोटेक्टेड एरिया है, जहाँ जानवर नहीं मार सकते, पेड़ नहीं काट सकते, उसकी संख्या है three point four four percent area of Bihar. इतना ही एरिया प्रोटेक्टेड है बिहार में, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखते हैं ये मतलब फॉरेस्ट कवर को देखते हैं। 2019 में जो हमारा था, ये सब सब 2019 का, यहाँ तक 2019 ही हम लेंगे, 2017 को छांट देते हैं, ठीक है ना। तो देखिए फॉरेस्ट कवर देखते हैं, यानी वनावरण कितना है, ट्री कवर यानी वृक्षावरण कितना है, और स्क्रब यानी झाड़ियाँ कितनी है। तो फॉरेस्ट कवर देखते हैं बिहार में, तो 2019 में कितना है, तो 7306 किलोमीटर है। देखिए कुछ और बदलाव या कुछ अपडेट होगा तो मैं पिंड मैसेज में तुरंत ही मैं नीचे में दे दूंगा, कमेंट बॉक्स में मैं डाल दूंगा खुद ही। तो अभी क्या है, एरिया जो है 7306 स्क्वायर किलोमीटर है। कितना परसेंटेज है ये, तो 7.66% है। टोटल जो हमारा जो ग्रॉस एरिया है उसका six seven point seven six percent है। कितना होना चाहिए वन, कितना होना चाहिए पूरे भारत में, कितना होना चाहिए, और बिहार में कितना लैंड पे वन होना चाहिए। चलिए कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। वैसे मैं तो बताऊंगा ही बताऊंगा, अभी क्लास में नहीं बताऊंगा, इस लेक्चर के बाद बताऊंगा, पिंड मैसेज में मैं बताऊंगा, ठीक है ना, ताकि आप लोगों में से कोई है नीचे में ज़रूर कमेंट बॉक्स में डालिए। फॉरेस्ट कवर कितना है, तो 7306 किलोमीटर है, और कितना परसेंटेज है, तो 7.76% है। अब देखिए इसमें ग्रोथ और लॉस्ट को देखते हैं कि ये जो है बढ़ा है या घटा है। तो देखिए छः दशमलव नौ नौ किलोमीटर स्क्वायर किलोमीटर बढ़ा है, यानी लगभग सात किलोमीटर एरिया जो है वो बढ़ गया है जंगलों में। तो ये अच्छी खबर है, क्योंकि कई बार बहुत सामान्य से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं कि फॉरेस्ट कवर बढ़ा है, घटा है, कोई बदलाव नहीं हुए हैं, थोड़ा सा बढ़ा है पाँच सात किलोमीटर के करीब, इस तरह के करके क्वेश्चन जो है कई बार आते हैं। अब देखते हैं ट्री कवर को। ट्री कवर कितना है, तो 2003 स्क्वायर किलोमीटर है ट्री, ट्री कवर, और ये कितना है तो 2.12% है, दो दशमलव एक दो प्रतिशत है बस। अब ये क्या है, 206 किलोमीटर के करीब घटा है। देखिए ट्री कवर जो था ना, जो वृक्षावरण, वो क्या है, घटा है। वृक्षावरण क्या हुआ है, घटा है। किसके अनुपात में घटा है, तो ये जो है 2017 के अनुपात में ये घटा है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग स्क्रब झाड़ियों को देखते हैं। तो झाड़ियाँ कितनी है, तो दो सौ उनचास दशमलव आठ आठ स्क्वायर किलोमीटर में झाड़ियाँ, 250 मान लीजिए, 250 स्क्वायर किलोमीटर में झाड़ियाँ झाड़ियाँ हैं। कितना है, तो zero point two seven percent है मात्र, जीरो दशमलव दो सात परसेंट है, और इक्कीस दशमलव आठ आठ स्क्वायर किलोमीटर ये बढ़ा है, ठीक है। ये कितना बढ़ा है, तो इक्कीस दशमलव आठ आठ स्क्वायर किलोमीटर ये बढ़ा है, ठीक है। तो ये बेसिक पहले 228 था, अब कितना है 250 है। पहले वन कितना था 7299 किलोमीटर था, अब क्या है 7306 स्क्वायर किलोमीटर है। तो ये बेसिक चीज़ों को ही देखिए, ज़्यादा डीप में इसमें जाने में बहुत ज़रूरी नहीं है। सिर्फ इतना जानिए कि ट्री कवर घटा है, फॉरेस्ट कवर बढ़ा है और स्क्रब जो है वो भी बढ़ा है। बहुत ज़्यादा इसमें डिटेल में जाने की ज़रूरत इसमें नहीं है। चलिए हम लोग आगे जा जाते हैं, हम लोग आगे देखते हैं थोड़ा सा और कि किस तरह के फॉरेस्ट पाए जाते हैं, है ना। तो वीडीएफ का मतलब वेरी डेंस फॉरेस्ट, फॉरेस्ट यानी बहुत सघन घना जंगल। एमडीएफ का मतलब होता है मीडियम डेंस फॉरेस्ट यानी कम घना, ठीक है। ओएफ का मतलब हो गया ओपन फॉरेस्ट यानी खुला जंगल, ठीक है। वेरी डेंस फॉरेस्ट को हम लोग देखें तो एरिया तीन सौ तैंतीस दशमलव एक तीन है स्क्वायर किलोमीटर और पूरा कितना है तो ज़ीरो पॉइंट थ्री सिक्स जो है परसेंट है ये मात्र, पूरे एरिया का zero point three six percent है। मीडियम डेंस फॉरेस्ट कितना है तो ये है तीन हज़ार दो सौ अस्सी दशमलव तीन दो जो है स्क्वायर किलोमीटर है और ये कितना है लगभग जो है तीन दशमलव चार आठ परसेंट हो गया, तीन हज़ार दो सौ अस्सी स्क्वायर किलोमीटर हो गया। और ओपन फॉरेस्ट देखते हैं तीन हज़ार छः सौ बिरानवे किलोमीटर हो गया। पॉइंट के बाद के डिजिट को छोड़ दीजिए, इसको याद करने का कोई मतलब भी नहीं है। तो ये है three point nine two percent के करीब करीब हो गया। अब टोटल देखते हैं तो सात हज़ार तीन सौ पाँच दशमलव nine nine kilometre forest area हो गया, जो seven point seven six percent हो गया। इसमें स्क्रब भी जोड़ देते हैं जो है two forty nine point eight eight, ठीक है, तो ये जीरो पॉइंट सेवन है। सबसे ज़्यादा जो बढ़ा है जंगल वो बढ़ा है बांका में। कितना बढ़ा है? लगभग बीस किलोमीटर बढ़ गया है, ठीक है, बीस दशमलव सात तीन स्क्वायर किलोमीटर जंगल बढ़ा है कहाँ? तो बांका में। सबसे ज़्यादा घटा है रोहतास में। कितना घटा है? तो माइनस तैंतीस दशमलव सात सात किलोमीटर स्क्वायर स्क्वायर किलोमीटर घटा है कहाँ? रोहतास में। अब देखते हैं कि बिहार में नेट सोन एरिया कितना है, कितना बोया गया क्षेत्र कितना है, तो यह है पाँच हज़ार दो सौ अठहत्तर स्क्वायर किलोमीटर, जो है छप्पन दशमलव तीन नौ परसेंट है। ये कुल भूमि का छप्पन दशमलव तीन नौ परसेंट जो है बोया गया क्षेत्र यानी नेट सोन एरिया है। वेटलैंड एरिया की बात करें, आर्द्र भूमि जो है वो कितनी है? तो zero point six three percent है। अब देखिए पेड़ों में कितनी स्पीसीज है। पेड़ पेड़ एक सौ तेरह तरह के पेड़ पाए जाते हैं बिहार में। बिहार में एक सौ तेरह तरह के पेड़ पाए जाते हैं। हम लोग तो लिमिटेड पेड़ को जानते हैं हम अपने आसपास, लेकिन बिहार में बिहार में टोटल जो ट्री हैं उसकी 113 प्रजातियां जो है वो पाई जाती है। इसी तरह सर्व झाड़ियों को देखें तो 42 स्पीशीज़ तो सिर्फ झाड़ियों की है, 42 तरह की झाड़ियां हैं बिहार में। और हर्ब को देखें तो बावन स्पीशीज है, जो हर्ब है, ठीक है, उसकी बावन स्पीशीज जो है वो है वो पाई जाती है। चलिए अब देखते हैं, चलिए सिर्फ इतना देखिए कि सैनॉन वीनर इंडेक्स जो है वो ट्री, सर्ब और हर्ब वगैरह की प्रजातियों के बारे में है, इसके ग्रुप्स को बताता है कि सैनॉन वीनर इंडेक्स जो है वो पेड़ पौधे झाड़ियों वगैरह के डिफरेंट ग्रुप्स है ना, उसके बारे में बताता है। उसने जो क्लासिफिकेशन कर रखा है वो याद करने का आपको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, उल्टा नुकसान हो जाएगा। ऐसे छोटे-छोटे चीज़ फालतू के याद रखेंगे ना तो बढ़िया चीज़ें दिमाग से उतर जाएगी। चलिए अब देखते हैं फायर प्रोन एरिया को, यानी फायर प्रोन एरिया जो है वो बिहार में कितना है, ऐसे कितने क्षेत्र हैं जहाँ पे जो है जंगलों में बहुत आराम से आग लग सकती है, क्योंकि अभी जंगल की आग जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में है, काफ़ी ज़्यादा मशहूर है, क्योंकि कल ही मैंने पेपर में देखा था कि यूएसए में हाईवे तक पहुंच गई थी जंगल की आग। तो जंगलों में आग हमेशा जो है वो लगती रहती है। तो मुझे बताना है, कमेंट बॉक्स में बताइए, ये प्रश्न मैं आप लोग के ऊपर फेंकता हूँ, वैसे मैं तो इसका जवाब दूंगा ही, लेकिन मैं चाहता हूँ कि जो लर्निंग हो हमेशा एक्टिव लर्निंग हो, ऐसा नहीं हो कि मैं क्लास ले रहा हूँ आप सो जाएं। तो ये मुझे बताइएगा कि बिहार के फायर प्रोन एरिया कितने हैं वनों के। चलिए आगे देखते हैं। अब हमने जो बात बताई थी कि एक रामसर साइट कौन सी है, अब हम उस पर आ पहुंच चुके हैं। तो बेगूसराय की कांवर झील अब रामसर साइट्स की लिस्ट में शामिल है। बिहार की पहली और देश की उनचालीसवीं ऐसी झील है जो रामसर साइट में शामिल हुई है। एक खास बात और है कि देश के पूर्वोत्तर भाग की सबसे बड़ी झील है कांवर झील। देश का जो पूर्वोत्तर भाग है इसका सबसे बड़ा झील कौन सा है, तो वो कांवर झील है। चलिए ये नॉलेज थी। और बयालीस रामसर साइट्स है अभी भारत में। तो चलिए ऐसा बेसिक क्वेश्चन था, इसमें एक दो बार इसको वीडियो को देख लीजिएगा, याद हो जाएगा। जो चीज़ नहीं ध्यान पड़े उसका नोट्स बना लीजिए। कुछ प्रश्न मैंने यहाँ पे आपसे पूछे हैं, वो कोशिश करिए कि आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। तो चलिए अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।